नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर चक्षु और आज हम बात करेंगे Indian magical tree, miracle tree moringa के बारे में। अब मोरिंगा यानी सहजन या ड्रम स्टिक्स, आप इसे कुछ भी बोलिए, ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पाया जाता है। होम रेमेडीज़ के तौर पर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, बहुत सारी बीमारियों में लोग यूज़ करते हैं। पर एक डॉक्टर के नज़रिए से जानिए कि साइंटिफिकली इसके पांच बेस्ट Benefits रियल वर्ल्ड में क्या हैं और अगर आपको वो Benefits चाहिए तो इसे कैसे इस्तेमाल करें जिससे कि आपको वो फ़ायदा मिल सके। तो रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखिए और बात को समझने की थोड़ी सी कोशिश कीजिए। तो इससे पहले कि हम वीडियो को पूरी तरह से शुरू करें, आपसे रिक्वेस्ट है कि जब आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, जो कि सिर्फ 10 से 12% लोग करते हैं, तो आपका सब्सक्रिप्शन हमें मोटिवेट करता है कि हम इसी तरह की वीडियोस आपके सामने ला सकें। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाएं अगर आपको मेरी वीडियोस से कुछ फ़ायदा मिले। तो अब बात कर लेते हैं मोरिंगा के Benefits के बारे में। भाई देखिए, एक डॉक्टर, डॉक्टर के नज़रिए से अगर किसी होम रेमेडी को ढूंढेंगे तो हम होम रेमेडी में क्या ढूंढेंगे? सबसे पहले उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू, कि भाई अगर मरीज़ उसे ले तो उसे पोषण मिले। तो पोषण मिलने के लिए इसे हमें मैजिकल ट्री इसीलिए बोला क्योंकि चाहे आप इसकी पत्ती लें, चाहे आप इसके फूल लें, चाहे आप इसकी टहनी लें, चाहे आप इसकी फली लें, चाहे फली में मौजूद बीज लें, चाहे इसकी छाल लें, हर चीज़ में न्यूट्रिटिव वैल्यूज़ मौजूद हैं और अच्छी खासी मौजूद हैं। अब इसको अगर हम एग्जाम्पल की तरह समझाएं तो समझिए कि इसके अंदर केले से 7 गुना ज़्यादा पोटेशियम है, दूध से 2 गुना ज़्यादा प्रोटीन है, दूध से लगभग 7 गुना ज़्यादा कैल्शियम मौजूद है। इसके अलावा इसमें vitamin A, vitamin B two, vitamin B six और विटामिन सी अच्छे अमाउंट्स में मौजूद है और हाई मैग्नीशियम कंटेंट है। अब देखिए, ग्रीन प्लांट होता है, पत्तियां भी ग्रीन होती हैं, तो आप सोचेंगे भाई इसके अंदर हाई आयरन भी होना चाहिए। बिल्कुल है, लगभग पालक से 25 गुना ज़्यादा आयरन मौजूद है, लेकिन उसका एब्जॉर्प्शन रेट कुछ बहुत अच्छा नहीं है और लोगों को उसे लेने से, आयरन बढ़ाने के लिए लेने से कुछ पेट संबंधी परेशानियां हुई हैं, इसलिए मैंने आयरन को इस लिस्ट में इंक्लूड नहीं किया। दूसरा बहुत अच्छा बेनिफिट यहाँ पर आपको मिलेगा मोरिंगा से, वो है हाई एंटीऑक्सीडेंट। अब देखिए, ये जो पेड़ है ना, इसके अंदर बहुत अच्छे हाई एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं, जिसमें क्यूरसिटिन जो आपका बीपी लो करने में मदद कर सकता है, कोलोनर्जिक एसिड जो कि ब्लड शुगर मेंटेन करने में मदद कर सकता है, और इसको फूड प्रिजर्वेटिव की तरह भी सालों से लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। और क्योंकि हाई एंटीऑक्सीडेंट्स हैं तो ये एक नेचुरल फूड प्रिजर्वेटिव आपके लिए बन सकता है। जो तीसरा बहुत अच्छा बेनिफिट यहाँ पर मिलेगा वो डायबिटिक पेशेंट्स के लिए है कि अगर आपकी डायबिटीज़ अनकंट्रोल्ड चलती है, आप already allopathic medicine, homeopathic, ayurvedic कोई भी दवा खा रहे हैं, लेकिन खाने के बाद भी आपके डायबिटिक लेवल्स प्रॉपरली मेंटेन नहीं हो रहे, तो अगर आप अपने खाने के संग में ना ये मोरिंगा को इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे, कौन से अमाउंट में इस्तेमाल करेंगे मैं आपको आगे बताऊंगा, तो आपके ब्लड शुगर लेवल्स फॉल करेंगे, क्योंकि कोलोनर्जिक एसिड ये एक ऐसा एंटीऑक्सीडेंट है जो आपकी बॉडी के अंदर ब्लड शुगर जो मौजूद है ना उसको बढ़िया से ऑक्सीडेट करता है और आपको बढ़िया एनर्जी देने के लिए माना जाता है। और इसीलिए जो रिसर्चेज हुई, हालांकि ये छोटी-छोटी रिसर्चेज थी, उसमें पाया गया कि जो लोग रेगुलरली मोरिंगा ले रहे थे, अपने खाने के संग में पाउडर की तरह उसे इस्तेमाल कर रहे थे या किसी और तरह से इस्तेमाल कर रहे थे, तो उनके ब्लड शुगर में लगभग लगभग 1.5 टाइम्स का डिफरेंस देखा गया। अब क्योंकि ये स्टडीज़ बहुत छोटे ग्रुप के ऊपर थी इसलिए बहुत ज़्यादा क्लेम कर पाना तो मुश्किल है, लेकिन क्योंकि स्टडीज़ मौजूद हैं तो सच्चाई है कि फ़र्क तो ज़रूर पड़ता है। जो अगला बहुत अच्छा बेनिफिट आपको मिलेगा मोरिंगा के लिए वो है इन्फ्लेमेटरी रेस्पॉन्स में। भाई देखिए, अगर आपके शरीर में सूजन संबंधी परेशानियां हैं, जैसे सपोज आपका ई एस आर बढ़ा हुआ रहता है, आपका सी आर पी बढ़ा हुआ रहता है, आपका रूमेटॉइड फैक्टर बढ़ा हुआ रहता है, आपको गठिया संबंधी परेशानियां हैं, गाउट संबंधी प्रॉब्लम्स हैं, तो यहाँ पर आपको जो है मोरिंगा लेने से इम्प्रूवमेंट्स ज़रूर आएंगे। इसके पीछे का जो रीज़न है वो बहुत सीधा सा है कि क्योंकि हाई एंटीऑक्सीडेंट्स हैं इसके अंदर, और अगर आप इसे रेगुलरली अलग-अलग तरह से लेते हैं और अच्छी न्यूट्रिशनल कंटेंट है इसके अंदर, तो ओवरऑल आपकी बॉडी का इन्फ्लेमेशन ऑलरेडी धीरे-धीरे करके रिड्यूस होने लग जाएगा और पेन में खासकर मरीज को इंप्रूवमेंट आएगा। अब देखिए, अगर कोई वीडियो आपको यहाँ पे क्लेम करते हुए बोले कि इसे आप रेगुलरली लीजिए और ये दर्द और ये दर्द और यहाँ का दर्द खत्म हो जाएगा, देखिए ऐसा मुश्किल है, हो सकता है, ऐसा नहीं है, लेकिन मुश्किल है। इसका रीज़न है कि जब आप इसे कंज्यूम करेंगे तो ओवरऑल बॉडी इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करने में आपकी बॉडी में ये मदद कर सकता है। एक पर्टिकुलर पार्ट की सूजन को घटाने में मदद करेगा या नहीं, इसके ऊपर कोई बहुत ज़्यादा रिसर्चेज मौजूद नहीं है। अब जो लास्ट यहाँ पर इफेक्ट है ना, वो है कोलेस्ट्रॉल रिड्यूस करने के लिए। अगर आपकी लिपिड प्रोफाइल की रिपोर्ट्स कुछ गड़बड़ आ रही हैं, आपके ट्राइग्लिसराइड्स बढ़े हुए हैं, L D L V L D L cholesterol बढ़ा हुआ है, एच डी एल डाउन है, तो मोरिंगा आपको ऑयल की तरह अपनी डाइट में इस्तेमाल अगर आप करने लग जाएं तो आपके एच डी एल लेवल्स बढ़ने लग जाएंगे और ऑटोमेटिकली आपके triglycerides and L D L levels कम होने लग जाएंगे। तो आपके जो कोलेस्ट्रॉल लेवल्स है, लिपिड प्रोफाइल है, उसे मेंटेन करने के लिए मोरिंगा के ऑयल को अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। उसके पीछे रीजंस हैं कि जो स्टेरॉल्स होते हैं ना, ये इसके अंदर कुछ ऐसे स्टेरॉल्स मौजूद हैं जो कि आपकी बॉडी में उस तरह की प्रोडक्शन करते हैं और एंटीऑक्सीडेंट्स के साथ में मिलके ऑलरेडी मौजूद जो कोलेस्ट्रॉल है उसको रिड्यूस करने का काम करते हैं और एचडीएल कंटेंट बॉडी का बढ़ाते हैं। अब अगला सवाल उठता है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है कि भाई डॉक्टर साहब जो ये आपने फ़ायदे बताए, चलिए ठीक है हम समझ गए, आपने पढ़ा, लिटरेचर में ढूंढा तब आपने बताया, तो भाई हमें ये फ़ायदे कैसे मिलेंगे? देखिए, तरीके बहुत सारे हैं, आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी, मैं किसी के क्लेम के ऊपर क्वेश्चन नहीं लगाऊंगा, लेकिन जो साइंटिफिक तरीका है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले जो सबसे अच्छा तरीका है इसे इस्तेमाल करने का वो है इसकी लीव्स के तौर पर। अब आप लीव्स यानी पत्तियां कैसे इस्तेमाल करेंगे? भाई देखिए, मोरिंगा की पत्तियों को आप सुखा लीजिए। जब आप उनकी पत्तियों को सुखाएंगे और ड्राई करने के बाद इसका पाउडर बनाएंगे, घर में होममेड पाउडर बनाइए, सन ड्राई करिए, यानी धूप में डाल के इसे ड्राई करिए, सन ड्राई करिए, उसके बाद इसका पाउडर बनाकर आप इस्तेमाल करेंगे। तो कैसे कर सकते हैं, इस पाउडर को आप रायते के ऊपर डाल सकते हैं, या जैसे मिंट रायता बनता है ना, वैसी तरह आप इसे मोरिंगा वाला रायता बना सकते हैं। आप इसको जो है किसी कुकिंग मटेरियल, कुकिंग जो भी कुछ आप खाना बना रहे हैं उसमें आप ऊपर से स्प्रिंकल कर सकते हैं। जैसे हम धनिया को स्प्रिंकल करते हैं उसी तरह आप इसे स्प्रिंकल कर सकते हैं। आप इसकी चटनी बना सकते हैं जो नॉर्मली आप धनिया और पुदीना के संग में मिक्स करके यूज़ कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, जो नेचुरल एक्सट्रैक्ट है ना मोरिंगा का, वो आपको मिलने लग जाएगा। आप इसको नॉर्मली जो ये चटनी बनती है इसकी पीस के आप इसे पानी में घोलकर अर्ली मॉर्निंग एम्प्टी स्टमक अगर आप लेंगे तो आपको और अच्छे Benefits मिलेंगे, स्पेशली इन्फ्लेमेशन रिड्यूस होने में आपकी मदद होगी। कुछ लोग रिकमेंड करते हैं इसे काढ़ा बना के भी लेना चाहिए, जो कि कोई गलत तरीका नहीं है। आयुर्वेदिक कंसेप्ट में अगर आप काढ़ा बनाकर लेते हैं मोरिंगा का तो आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। लेकिन रिक्वेस्ट है कि जब आप इसका काढ़ा बनाने के बारे में सोचें तो या तो स्टील का बर्तन और नहीं तो बेहतर है मिट्टी के बर्तन में अगर आप इसके काढ़े को बनाएंगे तो आपको और भी ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे मोरिंगा से। दूसरा जो तरीका है इसे इस्तेमाल करने का वो है ड्रम स्टिक्स। देखिए, जो मैंने तरीके बताए इसमें से कोई सा भी तरीका कुकिंग करके इस्तेमाल करने का नहीं था ताकि उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू ना ख़त्म हो जाए। लेकिन अगर आपको कुक करके इस्तेमाल करना चाहते हैं तो पत्तियों की बजाय आप ड्रम स्टिक्स को लीजिए कि ड्रम स्टिक्स को बॉईल करें और बॉईल करने के बाद छोटे पीसेस में डालकर आप इसे अपने जो अपनी डाइट है उसमें इस्तेमाल करिए। कुछ जो और तरीके लोग यूज़ करते हैं वो है कि इस ड्रम स्टिक्स को बीच से काट लेते हैं और जो इसके अंदर का जो गूदा होता है उसको निकाल कर बाकायदा कुकिंग में इस्तेमाल करते हैं, आटे में मार कर इसके पराठे बनाने के लिए करते हैं, क्योंकि इसमें अच्छा प्रोटीन कंटेंट होता है। तो ये नॉर्मली जो फिटनेस फ्रीक्स हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है और बहुत ही ब्यूटीफुल, इसे कहते हैं बहुत ही इफेक्टिव सोर्स है प्रोटीन का, जिससे कि आपका यूरिक एसिड भी नहीं बढ़ेगा। तो ड्रम स्टिक्स अगर आप कुकिंग में कुक करते हुए इस्तेमाल कर रहे हैं तो मोरिंगा के प्रोटीनेशियस कंटेंट्स आपको बहुत अच्छे मिलेंगे और उससे आपकी न्यूट्रिटिव वैल्यू आपकी बॉडी के अंदर जो फूड है उसकी बढ़ जाएगी। तीसरा बहुत अच्छा तरीका है वो है ऑयल के फॉर्म में। देखिए, अगर आप मोरिंगा के ऑयल को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप बेसिकली दो तरह से कर सकते हैं। नंबर वन खाने के तौर पर, नंबर टू लगाने के तौर पर। खाने के तौर पर अगर आपको इस्तेमाल करना है तो आप इसे कोल्ड प्रेस यानी पीस कर इसे इस्तेमाल, जो ऑयल इसका निकलेगा पत्तियों का, उसको पीस कर आप अगर वो निकालते हैं ऑयल तो आप कुकिंग में उसे इस्तेमाल कर सकते हैं।
कुक करने पर आपको मैं जैसे बता चुका कि बॉडी के अंदर हाई एचडीएल लेवल्स, आपके एचडीएल लेवल्स जो है वो इंप्रूव करेंगे, एलडीएल, वीएलडीएल, ट्राइग्लिसराइड्स धीरे धीरे करके रिड्यूस होने लग जाएंगे। जो दूसरा तरीका है वो कि अगर आप हेयर फॉल प्रिवेंट करना चाहते हैं और आप इसे आलमंड ऑयल के संग मिलाकर या कोकोनट ऑयल के संग में मिलाकर अपने बालों में मसाज करते हैं ऑल्टरनेट डे या दो दिन हफ्ते में दो या तीन बार, तो आपको हेयर फॉल भी प्रिवेंट करने में मदद हो सकती है। अगर आप इसको किसी और तरह से यूज़ करना चाहते हैं ऑयल को, तो आप मेहंदी जो आप लगाते हैं ना, थोड़ा सा ऑयल आप मेहंदी में डालकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ लोग मेहंदी के अंदर उस पत्तियों को पीस कर भी लगा सकते हैं, उससे भी आपके बालों की शाइन और बालों की ग्रोथ में फ़र्क पड़ेगा। अगर आपके स्किन पर कोई इन्फ्लेमेशन हो रहा है, कोई एलर्जी हो रही है, खुजली बहुत ज़्यादा हो रही है, तो आप मोरिंगा के ऑयल को अगर स्किन के ऊपर अप्लाई करते हैं, क्योंकि Anti-Inflammatory प्रॉपर्टीज़ हैं, तो खुजली में भी आराम मिलेगा, सूदनिंग इफेक्ट मिलेगा और जो आपके स्किन की ड्राइनेस है ना वो भी इंप्रूव होने लग जाएगी। अब जो लास्ट तरीका है वो है होम्योपैथिक मदर टिंचर मोरिंगा को अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। अब होम्योपैथिक मदर टिंचर भी कोई बुरा चॉइस नहीं है। उसका रीज़न है कि वो जो हमारा प्लांट है उसको अल्कोहल में ड्राई जो है डाल दिया जाता है और जितने उसके एंटीऑक्सीडेंट्स हैं वो सबको हम बेसिकली एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं। जब आप अल्कलॉइड्स एक्सट्रैक्ट करते हैं तो जो टिंचर आप लेते हैं ना उसमें बहुत अच्छी न्यूट्रिटिव वैल्यूज़ होती हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि भाई मुझे ये सब कुछ भी नहीं करना है, तो आप होम्योपैथिक मदर टिंचर को लगभग 15 ड्रॉप्स मॉर्निंग इवनिंग के हिसाब से रेगुलरली अगर इस्तेमाल करते हैं ना, चाहे अगर आपकी एज स्पेशली लगभग 25 टू 55 के बीच में है, तो आपको इंप्रूवमेंट ज़रूर आएंगे। I hope कि मैंने इस वीडियो में जो आपको जानकारी दी थी बहुत स्पष्ट थी, टू द पॉइंट थी, आपके फ़ायदे के लिए थी। अगर आपको समझ में आई हो तो मुझे प्लीज़ एक थम्स अप ज़रूर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें ताकि उनकी भी थोड़ी सी मदद हो सके। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मेरी तरफ से नमस्कार, थैंक यू एंड जय हिंद।